हेलो दोस्तों स्वागत है आपका जिन्यों जिन्दी मैं मैं हूं मोहिच चत्रवेदी आज हम लेकर आए हैं वीवो का ऐसा फोन जिसका कलर चेंज होता है जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना वो पीछे से अपना कलर चेंज करता है दूप से और यूवी रेस से आज हम बात करने वाले हैं वीवो वी 25 के स्मार्टफोन की जो हाली में लॉंच हुआ है आज हम करेंगे इसकी अन्बॉक्सिंग और बताएंगे फोन में क्या खास है तो दोस्तों यह हमारे पास वीवो वी 25 का बॉक्स जो आता है ग्रे कलर में इस बार कंपनी ने बॉक्स को पिछली बार की तरह ही रखा है थोड़ा बलकी है थोड़ा बड़ा है मतलब अंदर बैटरी मिलने वाली है अंदर हर चीज मिलेगी आपको हमारे पास जो और 128 GB स्टोरेज और जो आता है सर्फिंग ब्लू कलर में कंपनी ने ब्लैक कलर में भी इस फोन को निकाला है तो आएए देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या-क्या मिलता है को खोलते से ही सामने आगया हमारा फून फौन को निकाल selfish अच्छा बना आया है इस बार कंपनी ने कुछ अलग किया है विऑव तो यह केस जो काफी अच्छी क्वालिटी का है आप इसको असानी से यूज कर सकते हैं बाहर से 100 रुपे के केस की लेने की जरुवत नहीं है आपको यह आपका काम अराम से चला देगा साथ में मिलती है कुछ बुकलेट्स कुछ वारंटी कार्ट्स और यह मिलता है बड़ा सा चार्जर जो आपके फोन को जटपट चार्ज करेगा और इसके अलावा केबल और सेम इजक्टर जो काफी यूसफुल है फोन के लिए चलिए सबको साइट करते हो आते हैं फोन पर तो पहले आपको बताएंगे इसके डिजाइन के बारे में कंपनी ने इस बार यहां पर फड़ा श्लिपरी सा दिया है मतलब आपको पकड़ने में हलकी से परिशानी हो सकती है साइड में से काफी कट्स दिये हुए है थोड़े से कर्व होते तो काफी अच्छा होता बाकी चेंज हो रहा है याने आप जैसे धूप में जाएंगे तो यह फोन कलर चेंज कर देगा फोन का कलर पूरी तरीके से अलग हो जाएगा तो दोस्तों डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर आपको 6.44 इंच का डिस्प्ले मिलता है जो काफी अच्छा है काफी है एंडी है 6.7 जाते है तो हो सकता थोड़ा बड़ा हो जाता मगर यहाँ पर 6.44 काफी अच्छा है साथ ही यहाँ पर 90 Hz का refresh rate मिलता है जो 120 होना चाहिए था बट यहाँ कंपनी ने सिर्फ 90 Hz refresh rate दिया है साथ ही phone में Mediatek Dimensity 900 का processor मिलता है जो 5G smartphone के हिसाब से काफी अच्छा है इस phone में आपको कहीं भी परिशानी नहीं आएगी phone काफी fast चलेगा काफी अच्छा perform करेगा और इसके अंदर कहीं भी hang नहीं होगा आप अराम से हर चीज को चला सकेंगे कई apps यूज करने के बाद भी phone कहीं भी परिशान नहीं करेगा आपको तो अब इसके camera की बात करें तो यहाँ पर आपको 64 megapixel का बड़ा camera दिया गया है इसके अलावा यहाँ पर 8 megapixel का ultra wide camera है और साथ में 2 megapixel का macro sensor ओफर किया जा रहा है इसके साथ में आपको flashlight दी है जो काफी अच्छी और unique लग रही है अब आपन सामने की बात करें तो यहाँ पर company ने 50 megapixel का camera दिया है दोस्तों जो काफी अच्छा है कोई भी company अभी तक 50 megapixel का offer नहीं कर रही है इस price range में यहाँ पर वीवो ने सबसे अच्छा काम किया है selfie camera देकर जो 50 megapixel में आता है सामने आप वीडियों में देख रहे होंगे कैमरा कॉलिटी इसके कितनी अच्छी है और इसके अलावा हम आपको रिवीव में आगे बहुत कुछ बताने वाले हैं तो दोस्तों बैटरी की बात करें तो यहाँ पर company ने 4500 mh की बड़ी बैटरी दी है जो 44 watt के charger से charge होगी यानि phone बहुत जल्दी charge होगा आपको कोई परिशानी नहीं आएगी आदे घंटे में phone full charge हो जाएगा आपको कोई समस्या नहीं आएगी इसमें अपन इसके बात करें कीमत की तो company ने इसको 2 variant में market में उता रहा है 8 GB, 128 GB storage variant के कीमत 27,999 रुपे है वहीं 12 GB, 256 GB variant के कीमत 31,999 रुपे है कीमत के हिसाब से phone काफी शानदार है इसका हम बहुत जल्द आपको review लाने वाले हैं जहां बताएंगे phone चला कर हमें कैसा feel हुआ इसमें क्या खामिया निकली और इसमें क्या अच्छी चीज हमें सामने नजर आई दोस्तों ये था हमारा आज का unboxing का वीडियो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए देखते रहिए जीनियो जिन्दी नमस्ते